हेलो एवरीवन तो गाइस आप सबका स्वागत है आपके चैनल 4 you Recipes में। और त्यौहार आ रहे हैं यार, Sponge Rasgulla अगर ना बने घर में तो मज़ा नहीं आता है। पर उसके लिए ताज़ा गाय का दूध मिलना ज़रूरी होता है। पर अगर आपको ताज़ा गाय का दूध नहीं मिलता है तो तब भी आप इस रसगुल्ले को घर पे कैसे तैयार कर सकते हैं, और वो भी बिना बेकिंग पाउडर, बिना बेकिंग सोडा, बिना मैदा, बिना कॉर्नफ्लोर। और हमें इसको पंद्रह मिनट जो पनीर होता है उसको मसलने की भी ज़रूरत नहीं है। और आपका जो रसगुल्ले की दिक्कतें आती है ना, जैसे कि आपका rasgulla फूट रहा है चाशनी में जाके, या रबर जैसा टाइट बन रहा है, या उसका टेस्ट अच्छा नहीं आ रहा है, ये सारी दिक्कतें मैं आपको इस वीडियो में समझाने वाली हूँ। तो बहुत ही बढ़िया बेहतरीन rasgulla आपका बन के तैयार होने वाला है। तो बिना देर के फटाफट आ जाओ, शुरू करते हैं इस प्यारी सी रेसिपी को बनाना। तो सबसे पहले हमें चाहिए दूध। तो अगर आप पैकेट वाला दूध इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको करना है फुल क्रीम दूध इस्तेमाल, टोन्ड दूध आपको इस्तेमाल नहीं करना है। अगर आपको ताज़ा गाय का दूध मिल जाए तो उससे बढ़िया तो कुछ हो ही नहीं सकता है। और अगर आपको भैंस का दूध इस्तेमाल करना है तो उसको आपको क्या करना है, उबाल लगाना है उसमें, बिना फ्रिज में रखे बाहर ही रख देना अपने रसोई में, किचन में। और वहाँ पे जब वो ठंडा हो जाए उसके ऊपर से मलाई उतार देनी है पूरी, और फिर उसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये मैंने एक लीटर दूध ले लिया। अब इसमें हम उबाल आने तक का इंतज़ार करेंगे, पर इंतज़ार करते करते बीच बीच में इसको थोड़ा सा चलाते रहना, क्योंकि हम नहीं चाहते हैं कि इसमें मलाई जमे, क्योंकि अगर मलाई जम जाएगी तो वो चिकनाई बाहर निकल जाती है दूध से, तो फिर गड़बड़ हो जाती है। तो अब मैं दूध को फाड़ने के लिए आज इस्तेमाल कर रही हूँ साटरी। जो हलवाई लोग होते हैं वो साटरी ही इस्तेमाल करते हैं। इसे सिट्रिक एसिड, नींबू का सत, नींबू का फूल ये भी कहा जाता है। जिस दुकान पे दाल चावल मसाले जैसी चीज़ें मिलती है ना, वहाँ पे आपको ये बड़े प्यार से मिल जाएगा बहुत आराम से। पर अगर ना मिले तब आप क्या इस्तेमाल कर सकते हैं, सफ़ेद वाला सिरका होता है ना, वाइट विनेगर, वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। वो कैसे इस्तेमाल करना है, अगर छः चम्मच आप सिरका ले रहे हैं तो एक कप उसमें पानी डालना है। अगर आपको सिरका भी ना मिले तब आपको सबसे बाद में जब कुछ आपके पास हो ही ना डालने के लिए, तब आपको नींबू इस्तेमाल करना है। छः चम्मच अगर नींबू का रस होगा तो एक कप आप उसके अंदर पानी डालना है। नींबू को मैं क्यों कह रही हूँ कि भाई अगर कुछ ना ही मिले तो ही इस्तेमाल करना, क्या होता है कि नींबू का जो स्वाद है ना वो पनीर में कहीं ना कहीं रह जाता है, खट्टापन नहीं रहता पर एक स्वाद सा रह जाता है। तो आपको वो जब आप rasgulla खाओगे तो वो महसूस होगा स्वाद। तो ये जो मैंने साटरी ली है ये कितनी है, अगर आपको घर वाली चम्मच के हिसाब से बताऊं जिससे आप खाना खाते हैं, ये उस इस चम्मच का चौथा हिस्सा है, यानी कि वन फोर्थ टी स्पून है। तो जो दूध है उसमें बस उबाल आने ही वाला है, और ये दूध में उबाल आ गया और बस इस टाइम पे हम कर देंगे गैस को बंद। और हमें इसको क्या पाँच मिनट ऐसे ही छोड़ देना है जिससे थोड़ा सा ठंडा हो जाए। गरम गरम में अगर दूध को फाड़ेंगे तो क्या हो जाता है कि वो टाइट बनता है आपका पनीर। पर बीच बीच में एक दो बार आप इसको चलाते रहना जिससे कि ऊपर मलाई ना जमे। तो अब मैंने जो साटरी ली थी एक बर्तन में उसको कर दिया है, और इसमें मैं डाल रही हूँ एक कप पानी। तो ये पानी का हिसाब ये है, जैसे कि मैंने चार कप लिया है दूध तो एक कप मैंने इसमें ले लिया है पानी। अब मैं इसको थोड़ा सा गर्म कर लेती हूँ, वही आधा मिनट के लिए थोड़ा सा गर्म कर लिया।
तो ये दूध को भी रखे रखे पाँच मिनट हो गई थी। अब धीरे धीरे करके हम ये जो साटरी वाला पानी है इसके अंदर डालेंगे। एक साथ नहीं उड़ेलना है। कम से कम आपको चार, साढ़े चार मिनट लग जाएगी इसको फाड़ने में धीरे धीरे करके। हम धीरे धीरे इसको इसीलिए फाड़ते हैं जिससे कि ये जो पनीर है हमारा मुलायम बने। ये देखो अब एक चीज़ देखो, अभी मैंने इसके अंदर ये साटरी वाला पानी डाला तो आपको लगेगा कि अभी तो दूध दूध दिख रहा है इसमें, अभी तो इसके अंदर और डालना है हमें साटरी का पानी। पर अब आप यहाँ पे देखना कि मैं साटरी का पानी नहीं डालूँगी। आपको क्या करना है, जब भी आप साटरी का पानी इसमें डालें तो थोड़ा सा उसको चलाओ, तभी आपको पता चल पाएगा कि वो दूध फटा है कि नहीं फटा, क्या इसमें और ज़्यादा साटरी के पानी की ज़रूरत है कि नहीं है। अब ये देखो फट गया ये दूध हमारा, क्या अब हमें इसमें साटरी का पानी डालने की ज़रूरत है और नहीं है। पर अगर हम जल्दबाजी करेंगे, हमें लगेगा कि नहीं यार ये तो सफ़ेद सफ़ेद सा लग रहा है, चलो फटाफट और इसमें साटरी का पानी उड़ेल देते हैं, तब गड़बड़ हो जाएगी और आपका जो पनीर है वो टाइट बनेगा। अगर पनीर टाइट बनेगा तो आपके रसगुल्ले भी टाइट बनेंगे। अब पनीर में से हम पानी निकाल लेते हैं। अब पनीर में से पानी निकालने के बाद काफ़ी लोग क्या करते हैं कि इसमें पानी, सादा पानी डाल के इसको धोते हैं कि इसकी खटास निकल जाएगी, पर हमें ऐसा नहीं करना है। तो उससे पहले मैं क्या कर रही हूँ कि एक मैंने शिफॉन का दुपट्टा ले लिया है। आप जॉर्जेट का दुपट्टा, कॉटन का या मलमल का कपड़ा ले सकते हैं इसकी जगह। तो हमें इसको क्यों नहीं धोना है? देखो इसके अंदर बिल्कुल भी खटास नहीं रहती है, कभी भी हलवाई पनीर को धोते नहीं हैं। और अगर आप नींबू इस्तेमाल कर रहे हो तो आप इसको कितना भी धो लो, कितना भी नहला लो, इसका जो स्वाद है ना, खट्टापन तो निकल जाता है नींबू का, पर उसका स्वाद नहीं जाएगा। और इसकी चोटी को भी इस तरीके से दबाते रहना बीच बीच में, क्योंकि इसमें भी पानी भर जाता है। और ये देखो काफ़ी अच्छे से पानी निकाल लेना है आपको, और उसके बावजूद भी कितना ये मुलायम बना है, क्योंकि जो हमने पनीर को फाड़ने का तरीका इस्तेमाल किया है वो बहुत ही बढ़िया था। अब इसके ऊपर थोड़ा सा वज़न रख देंगे, मतलब थोड़ा नहीं काफ़ी सारा वज़न रख देंगे। एक चकला रख दिया मैंने और दो तीन लीटर इसके ऊपर पानी रख दिया इस तरीके से। और आधे घंटे के लिए मैंने इसको छोड़ दिया था और आधे घंटे के बाद ये देखो इसकी चोटी में कितना सारा पानी भर गया है। और अभी मैं आपको दिखाती हूँ ये कितना मुलायम हमारा पनीर बना है। तो मैं क्या कर रही हूँ कि मैं आधे पनीर के रसगुल्ले एक बार में बनाऊँगी, क्योंकि मैं छोटा बर्तन इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आप बड़ा बर्तन इस्तेमाल करें तो आप सारे के सारे पनीर के एक साथ में रसगुल्ले बना सकते हैं। तो मैं आपको ये दिखाना चाहती हूँ कि अगर आप एक साथ में सारे के सारे रसगुल्ले डाल दोगे छोटे बर्तन में तो उसकी कुछ इस तरीके की हालत हो जाएगी। वो क्या होता है कि फैलने के लिए उनको जगह नहीं मिलती है, तो जो बर्तन होता है उसकी दीवारों पे सर मार मार के आपस में सर भिड़ा भिड़ा के वो इस तरीके से चपटे से हो जाते हैं। तो आप जब भी rasgulla बनाएं तो इस चीज़ का ध्यान रखना। तो अब हमें क्या करना है, पनीर को हमें मसलना है, तो हमें इसको बहुत ज़्यादा नहीं मसलना है। चलो इसको पहले मैं आपको दिखा देती हूँ कि बिना मसले भी कितना ज़्यादा मुलायम है, जबकि मैंने इसका सारा पानी निकाल दिया था। अगर मैं हल्का सा इसका गोला बनाने की कोशिश कर रही हूँ तो ये उबड़ खाबड़ सा इसका गोला बन रहा है।
तो अब आपको क्या करना है, टाइम देख के और फिर इसको मसलना है। अभी आप देख सकते हैं कि मैं उंगलियों से इसको मसल रही हूँ। तो शुरुआत के आधा मिनट के लिए यानी कि तीस सेकंड के लिए आपको उसको उंगलियों से मसलना है बस खाली। जैसे ही अब तीस सेकंड हो गई हैं, अब आपको क्या करना है, आपको उसको हथेली से मलना है। और हथेली से मलने का मन मतलब ये नहीं है कि इसकी जान निकाल दो और उसको दबा दबा के बहुत मसलना है, नहीं। आपको क्या करना है, आराम आराम से थोड़े हल्के हाथों से इसको मलना है। अगर आप इसको बहुत ज़्यादा मलते हैं पनीर को, उसकी वजह से भी आपका जो rasgulla है वो टूटता है या फिर वो टाइट बन जाता है। हथेली से बस मैं इसको 45 सेकंड से लेके एक मिनट तक मसल रही हूँ। और इसमें हमें क्यों इतना कम मसलना पड़ा पनीर को, और इससे अच्छा बनता है हमारा जो rasgulla होता है, क्योंकि हमने जो इसको पनीर को फाड़ा है वो बहुत ही मुलायम पनीर बन के हमारा तैयार हुआ है। जितना ज़्यादा आपका टाइट पनीर होगा उतना ज़्यादा मसलना पड़ेगा, उतना ज़्यादा अगर आप उसको मलोगे तो आपके रसगुल्ले टाइट बनते हैं। अब हम ये देखते हैं जो पनीर की आप बॉल बनाते हैं, अगर उसमें इस तरीके की हल्की हल्की सी दरारें हैं, छोटी छोटी सी पर गहराई में नहीं है, तो आपका rasgulla परफेक्ट बनेगा। पर डरने की बात आ जाती है यहाँ पे, जब कुछ इस तरीके की दरार हो जो थोड़ी गहराई में हो, तो उससे क्या होता है, जैसे ही rasgulla आपका चाशनी में जाएगा वो फट जाता है। तो यहाँ पे आपको रखना है ध्यान। अब आप कहोगे हम तो बिल्कुल चिकनी बॉल बनेगी तो वो बढ़िया रहेगा, नहीं। ये देखो, मैं चिकनी बॉल मैंने बनाई थी बिल्कुल चिकनी, उसमें एक भी हल्की सी भी दरार नहीं थी, ना छोटी ना बड़ी। तो आपका इस तरीके का वाहियात rasgulla बनके तैयार होता है, जिसका स्वाद भी बहुत घटिया होता है और ये स्पॉन्जी भी नहीं होता है, खाने में लगता है बिल्कुल रबर के जैसा। तो ये तब होता है जब आपके दूध में चिकनाई ना हो, यानी कि उस पर मलाई उतार दी गई हो या उसमें से क्रीम निकाल के अलग कर दी हो, उसको टोंड दूध बना दिया गया हो। तो मैंने क्या किया है आप लोगों को दिखाने के लिए, दूध को मैंने उबाल लगाया, ठंडा वंडा करके फ्रिज में रख दिया और जब वो ठंडा हो गया उसके ऊपर से पूरी मलाई उतार के उस पनीर के रसगुल्ले आपको बनाकर दिखाए हैं जो ये इतने वाहियात हैं। इसका मतलब यह है कि आपका जो पनीर का गोला है इसके ऊपर दरारें होनी अच्छी बात है। जैसे आपने सर्फ वाला ऐड सुना है ना कि दाग अच्छे हैं, इसी तरीके से इसके ऊपर दरारें अच्छी हैं अगर थोड़ी थोड़ी हों तो। अगर आपको कभी ऐसा लग रहा है कि आपने यार गोला बना रहे हो और गोला बनाते बनाते उसमें बहुत दरारें आ रही हैं, तो आपको क्या करना है, उसको इस तरीके से हाथों में जैसे लड्डू बनाते हैं ना, ऐसे बांधते हुए इसको करना है और फिर उसका अगर आप rasgulla बनाओगे तो उसमें दरारें बहुत कम आएंगी। अब मैं क्या कर रही हूँ कि एक जो rasgulla है उसमें हल्का सा मैंने गुलाबी रंग डाल दिया है, क्योंकि कभी अगर आपका मन हो कि आपको रंग बिरंगे रसगुल्ले बनाने हैं तो अगर आप रसगुल्ले के अंदर रंग डालते हैं तो इस रेसिपी में क्या होगा कि जो हमारी चाशनी होती है वो ज़्यादा गाढ़ी नहीं बनाते हम, बहुत पतली चाशनी रहती है, तो जो इसका रंग है वो रसगुल्ले के अंदर नहीं रह पाता, वो बाहर निकल जाता है रसगुल्ले से, तो वो rasgulla आपका सफ़ेद रंग का बन के तैयार होगा। तो यहाँ पे मैंने ले लिया एक कुकर, और आप इसकी जगह कोई चौड़ा बर्तन भी ले सकते हैं और उसकी ऊंचाई भी अच्छी खासी होनी चाहिए। अब मेरा जो कुकर है उसकी चौड़ाई कम है पर ऊंचाई काफ़ी है, इसीलिए मैं इसमें एक बार में आधे ही रसगुल्ले बना के डालूंगी। तो यहाँ पे एक कप अगर मैंने चीनी ली है तो उसका छः गुना यानी कि छः कप इसमें पानी डालेंगे।
अब आपको हो गया यार, इतनी सारी आप चाशनी क्यों बना रहे हो? कि इसीलिए बना रहे हैं क्योंकि जो रसगुल्ले होते हैं उनको ना खेलने कूदने की इधर उधर दौड़ने की जगह मिल जाती है। तो चाशनी को मैंने उबलने के लिए रख दिया है और पूरी तेज़ आंच पे हम इसको उबालेंगे। गैस बिल्कुल हाई होनी चाहिए। और इसमें आ गया उबाल और हमारे रसगुल्ले इसमें कूदने के लिए तैयार हैं तो इनको भी मैंने इसके अंदर डाल दिया। तो अब यहाँ पे बहुत ध्यान से देखना कि ये रसगुल्ले जो हैं कैसे कैसे इधर से उधर भाग रहे हैं। इसीलिए हमने इसमें चाशनी ज़्यादा बनाई थी। तो अब हमें क्या करना है, इसको ढक देना है और ढक के इसको पाँच मिनट के लिए शुरुआत में पूरी तेज़ आंच पे पकाना है। और ढक देंगे जब आप इसको तो इसके ऊपर की तरफ भी बहुत अच्छा सा झाग बनता है। उस झाग की वजह से क्या होता है कि जो आपके रसगुल्ले हैं वो ऊपर से भी बहुत अच्छे से पकते हैं। जैसे आपने कभी हलवाई को देखा होगा तो वो रीठे का पानी इस्तेमाल करते हैं झाग बनाने के लिए, पर हम तो ऐसा कुछ नहीं इस्तेमाल कर रहे हैं। तो इसीलिए आपको ज़रूरत है कि आप इसकी झाग बने रहने दें। तो आपको बेवजह ना इसका जो ढक्कन है उसको बार बार नहीं खोलना है, उससे क्या होता है जो झाग हैं वो कम हो जाते हैं। तो अगर आपको लगे कि आपकी चाशनी इस तरीके से बाहर निकल रही है तो आप क्या कर सकते हैं, जो ढक्कन है उसको थोड़ा सा खोल के रख सकते हैं, पूरा ज़्यादा ढक के नहीं रखना, फिर थोड़ा सा हल्का सा ऐसे साइड में से खोल के रख सकते हैं। तो पाँच मिनट हो गई थी इसको पूरी तेज़ आंच पे पकाते पकाते। अब मैंने गैस कर दिया मीडियम, मध्यम आंच पे मैं दस मिनट के लिए इसको पकाने वाली हूँ। तो आठ मिनट हो गए हैं टोटल शुरुआत से लेके अभी तक इसको पकाते पकाते। और इस टाइम हम हल्के से चमचे से इस तरीके से इसको घुमा देंगे। अब मैं रसगुल्लों के लिए मीठी चाशनी तैयार कर रही हूँ क्योंकि वो तो बहुत पतली चाशनी है, उससे मीठे थोड़ी ना होंगे रसगुल्ले। तो यहाँ पे मैंने एक कप चीनी ली है और दो कप पानी ले लिया है। तो अब हमें इसे क्या करना है कि इसको उबालना उबालना नहीं है, बस ऐसा करना है कि जो इसकी चीनी है वो घुल जाए। तो आप आधे मिनट के लिए इसको गर्म कर लो जिससे कि जो पानी है वो गर्म हो जाए और आपकी चीनी जो है वो प्यार से आराम से घुल सके। तो अब इसको पकाते पकाते हो गई है हमें टोटल पंद्रह मिनट, पाँच मिनट पूरी तेज़ आंच पे और दस मिनट मध्यम आंच पे। गैस मैंने कर दी है बंद और इसको इस तरीके से ढक के और दस मिनट के लिए हम छोड़ देंगे। तो क्या आप देख सकते हो कि पहले ही कितने छोटू छोटू से थे और अभी कितने बढ़ गए हैं, कम से कम ढाई गुना इनका साइज़ बढ़ चुका है। तो इस टाइम पे हमारे रसगुल्ले हैं गरम गरम और बहुत ही डेलिकेट हैं, यानी कि बहुत मुलायम हैं। हल्का सा चमचे की साइड लगेगी तो वो टूट जाएंगे। तो हमेशा आपने देखा होगा कि जो हलवाई होते हैं वो अपने चमचे में पहले चाशनी भरते हैं, फिर उसमें rasgulla इस तरीके से लेके और फिर दूसरी चाशनी में डालते हैं। ऐसा क्यों करते हैं? ऐसा इसीलिए करते हैं क्योंकि इस टाइम ये गरम गरम है, इसकी जो जाली है वो बहुत ही मुलायम है। ये देखो, जैसे मैंने इसको रखा दो को, हल्का सा चमचे की साइड लगी और जो rasgulla है वो फट गया। अगर आप खाली चमचे में rasgulla लेंगे तो उसकी जो जाली है ना अभी बनी हुई है अंदर से जो गर्म गर्म है, वो क्या होगी, वो दब जाएगी, पिचक जाएगी। तो हम नहीं चाहते कि ऐसा हो, तो इसीलिए हम उसे इस तरीके से उठाते हैं कि उसको पता भी ना चले कि हमने उसको एक जगह से उठा के दूसरी जगह पे शिफ्ट कर दिया है। तो अभी ये हल्के गर्म है, पर अभी आपको मैं दिखा देती हूँ, दबा के तो नहीं दिखा पाऊँगी वरना ये टूट जाएंगे, सेट होने देते हैं इनको। पर जो ये टूट फूट गया था इसके दर्शन कराती हूँ। देखो इसकी जाली कितनी बेहतरीन बनी है, ना बेकिंग पाउडर ना बेकिंग सोडा ना कॉर्नफ्लोर कुछ नहीं डाला।
तो अभी उसको ठंडा होने देते हैं और यहाँ पे जो चाशनी है वो कम हो गई है। अब हमें इसको चाशनी में दोबारा से रसगुल्ले पकाने हैं तो आपको क्या करना है, जहाँ तक पहले कुकर में चाशनी आ रही थी उस हिसाब से लगभग मैंने इसमें दो कप पानी डाल दिया और इसी कप के हिसाब से वन थर्ड कप यानी इस कप का तीसरा हिस्सा मैंने इसमें चीनी डाल दी। वही वाला हिसाब है, जितनी चीनी रहेगी उसका छः गुना पानी डाल दिया, ठीक। अब मैंने खाने का इसमें रंग डाल दिया है। अगर आप खाने का रंग नहीं डालना चाहते हैं तो जो चुकंदर आता है उसको घिस के उसका रस भी आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जो आपको रंग डालना है तो आप वो चाशनी में डालो, उसी से आपके जो रसगुल्ले हैं उस पर रंग ज़्यादा अच्छा चढ़ता है। अब यहाँ पे एक दिक्कत आती है लोगों को कि वो कहते हैं कि जब हम फ्रिज के अंदर में रसगुल्ले रख देते हैं तो जो चाशनी है उसके ऊपर ना घी तैरता रहता है, घी जम जाता है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, ये देखो आप चाशनी में देख पा रहे हो छोटी छोटी सी बूंदें हैं घी की। तो ये जो दूध है, जो फाड़ा था, जो पनीर था, उसके अंदर से जो फैट है वो बाहर निकल जाता है। तो अगर आपको ये नहीं चाहिए तो आपको क्या करना है, जब आपके रसगुल्ले बाहर रखे रखे ठंडे हो जाएंगे उनको निचोड़ना है और एक चाशनी बनानी है, वही दो कप पानी एक कप चीनी से, और फिर उसमें वो रसगुल्ले डाल देने हैं। फिर आपको वो भी दिक्कत नहीं आने वाली है। अगर आप दो रंग के रसगुल्ले बना रहे हैं तो उनको दोनों को अलग-अलग ही रखना। वो क्यों कह रही हूँ मैं आपको दिखाती हूँ अभी। ये देखो मैंने इसकी चाशनी को निचोड़ के और फिर दूसरे वाले के साथ में डाला है रसगुल्ले के। और अब इसमें मैं डाल रही हूँ केवड़ा जल, जिससे इसके अंदर बहुत बढ़िया खुशबू आ जाएगी, टेस्ट बढ़ जाएगा इसका। अगर केवड़ा जल ना मिले तो आप रोज़ एसेंस या गुलाब जल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको ठंडा होने के लिए रखते हैं फिर दिखाती हूँ। अब ये देखो, ये होती है गड़बड़। अगर आप दो तरह के दो अलग-अलग रंगों को साथ में रखोगे तो ये गड़बड़ हो जाती है। तो अब मैं इसको फ्रिज में रख रही हूँ सात आठ घंटे के लिए। तो अब इसको मैंने एक दिन के लिए फ्रिज के अंदर रख दिया था। अब देखो उसका बिल्कुल कहते हैं ना रूप परिवर्तन हो चुका है। ये जो सफ़ेद वाले थे ये पिंक हो गए हैं और दूसरे वाले का हल्का सा कलर चेंज हो गया है। इस टाइम ये रसगुल्ले बिल्कुल ठंडे हैं और आपको मैं इसको दबा के दिखाती हूँ कि इसमें कितना ज़्यादा रस भरा हुआ है और ये कितने सॉफ्ट हैं। जैसे मैंने इसको दबाया कैसे अपने आकार में तुरंत आ गया है, ऐसा नहीं कि इसने टाइम लगाया है ज़रा सा भी। तो इसका स्पंज आप समझ सकते हैं। अब आपको मैं तोड़ के दिखा देती हूँ कि कितने ज़्यादा जालीदार बने हैं। और इससे अलग भी मैंने और भी एक किलो रसगुल्ले बनाए हैं, उसमें मैंने नीले रंग का भी ये rasgulla बनाया। तो ये आपको मैं तोड़ के दिखाती हूँ जिससे आप इसकी जाली और ज़्यादा ढंग से देख सकें। और इसको, हाँ मुझे पता है इसको देख के खाने का बिल्कुल मन नहीं हो रहा है, ऐसा लग रहा है जैसे बर्तन धोने वाला स्पंज होता है ना, ऐसा लग रहा है, पर आप देख सकते हैं कितना प्यारा बना है। अब ये देखो जब मैं इसको काट रही हूँ बिल्कुल भी रबर की तरह नहीं कट रहा है, टाइट नहीं है, और जाली तो पूछो ही मत कितनी बढ़िया बनी है। बिना गाय के ताज़े दूध के पैकेट वाले मिलावटी दूध के साथ में अगर आप इतना प्यारा rasgulla घर पे बना रहे हैं, बिना बेकिंग सोडा, बिना कॉर्नफ्लोर, बिना मैदा, बिना सूजी, बिना झंझट के सिर्फ दूध से rasgulla बना हुआ है। तो एंजॉय कीजिए बहुत ही यमी और स्पंजी से रसगुल्ले। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अगर वीडियो नहीं पसंद आती है तो कोई बात नहीं, आप वीडियो को डिसलाइक भी कर सकते हैं, पर कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको वीडियो में क्या पसंद आया और क्या पसंद नहीं आया। तो एंजॉय कीजिए बहुत ही yummy recipe. Till then take care, enjoy and bye bye.